हाँ तो भाई स्वागत है अपनी जनता का नए पॉडकास्ट में। आज का पॉडकास्ट भी बहुत ज़्यादा मज़ेदार इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आप लोग हमारे एस्ट्रोलॉजर्स एंड न्यूमरोलॉजिस्ट के पॉडकास्ट को बहुत ज़्यादा प्यार देते हैं। तो आज हम फिर से आपके लिए लेकर आ गए बहुत ही प्रिसाइज, बहुत ही सटीक astrologer and numerologer and tarot card expert as well Preetha Katyal ji आई हैं हमारे साथ।
हाय,
जितना हमने बताया वो बहुत कम है मैम के बारे में, क्योंकि इनकी जो प्रैक्टिसेस है और जो नॉलेज है वो हर फील्ड में है।
हेलो मैम, कैसे हैं आप?
मैम Past Life रिग्रेशन भी कराती है, आकाशिक रिकॉर्ड्स भी देख लेती हैं, टैरो न्यूमेरो तो बता ही दिया, और क्या क्या कर लेते हैं मैम आप?
हीलिंग्स करती हूँ, I am a vastu specialist हूँ।
अरे बाप रे,
मैम मैं आपका बायो देख रहा था इंस्टाग्राम पे, उसमें वर्ड्स बस चले जा रहे हैं, रुक नहीं रहे, आप क्या क्या करते हैं।
<laughs> ऑल इन वन,
और हम कितने साल हो गए आपको करते हुए ये प्रैक्टिस?
मुझे करते करते 25 साल से ज़्यादा हो गए हैं।
तो मैम हम कह सकते हैं आप हमारे शो पे वन ऑफ द फाइनेस्ट और एकदम सटीक एस्ट्रोलॉजर होने वाले हैं, क्योंकि इतना एक्सपीरियंस 25-30 साल का तो बहुत बड़ी बात है।
Thank you.
ऑल इन वन कॉम्बो।
हाँ, बिकॉज ना ये एक लीनेज में ही है। जैसे मेरे फादर एडिटर थे डेक्कन क्रॉनिकल पेपर के, तो एक बिकॉज एक होती है फैमिली जैसे एस्ट्रोलॉजी या वो फेस रीडिंग बहुत अच्छी कर लेते थे, यहाँ तक कि उन्होंने अपनी डेथ खुद ही प्रिडिक्ट करा था, तो उनको पता था।
अच्छा, ये कैसे हुआ था?
वो ऐसे हुआ था कि जैसे ना, अम, टैरो कार्ड रीडर हूँ, तो मैं जैसे टैरो निकाल रही थी, उन्होंने बोला, मैं बोली आपके ना 6 मंथ्स आपका फेस बहुत ख़राब दिखा रहा है। तो उन्होंने बोला ऐसे है कि आप मिलने आ जाओ। तो मैं मिलने चली गई थी, जैसे मिल के तो बहुत क्लोज थी अपने फादर से, तो जैसे बिकॉज आई वाज क्लोज, तो पता नहीं क्यों उस दिन जब मैं वापस आ रही थी बहुत रो रही थी, और, आ, मेरे हस्बैंड साथ में थे। मैंने उनको बोला मुझे लग रहा है ये लास्ट 3 डेज ही है डैडी के, पता नहीं मुझे पहली बार ऐसे लग रहा है। वो जैसे मैं निकल के आ रही थी, मेरे फादर ने बोला अपना ख्याल रखना, बिकॉज मेरे फादर की और मेरी ना एक सब पेरेंट्स की होती है, बट हमारी एक अलग सी बॉन्ड थी। इस लाइन में मेरे फर्स्ट गुरु मेरे फादर ही हैं।
अच्छा।
मैं जब 6 इयर्स की थी तब से इस लाइन में ना, जैसे श्लोकास हो गए, क्योंकि पंडितों की बेटी हूँ तो हम इस लाइन में ना पूजा पाठ इसमें बहुत था। तो हम 4, अ, सिबलिंग्स में फादर के तरफ ना मेरा झुकाव या इस सब्जेक्ट का बहुत मेरा ही था, तो शुरू से उन्होंने इसमें इनिशिएट करा था। खैर वो 3 दिन उन्होंने ब-, जब मैं वापस आ गई थी दिल्ली, मैंने वैसे ही उनको फ़ोन करा, तो ही सेड अपना ख्याल रखो, फ़ोन रख दिया। तो इतने में ना आई कॉल्ड माय ब्रदर, मैं बोली जाके देखो मुझे लग रहा है डैड को कुछ हो गया। बोलते यार नॉर्मली है। मैंने अपनी मदर से बात करी तो बोलते ऐसे तुम्हें क्यों लग रहा है? ऐसे कुछ तो गड़बड़ है, अब मैं उनको देख नहीं पा रही हूँ। मैं बोली वो जा रहे हैं। बस मैंने फ़ोन रखा, ब्रदर का फ़ोन आ गया था, वो कहते हैं कि डैडी तो चल बसे।
तो मैम ये आपने प्रिडिक्ट कैसे किया आपने?
ये पता क्या होता है, जैसे आप अपना एक एज ए न्यूमरोलॉजिस्ट आप समझो, या आपका डेट ऑफ बर्थ है, उससे ना आपकी पूरी लाइफ की span from birth till death, आपकी एक एक ईयर की एक एक मंथ की प्रिडिक्शन हो सकती है। अगर से आप, हाँ, तो आपका ना एक एक मंथ का पता चलता है, ठीक है।
अच्छा,
डैड का तो ऐसे था क्योंकि इस लाइन में एक तो एक मेडिटेशन होती है, आप अगर से एस्ट्रली ट्रैवल कर सकते हैं, जैसे अगर से आपकी बात करो या किसी, एवरीबडी एक लाइफ स्पैन होती है, है ना। वो लाइफ स्पैन के बाद जब आप वापस, मतलब when you have to take birth, जैसे सोल आपकी बॉडी से हटती है वो एक एस्ट्रल लेवल में आके ना it waits, जब आपका टाइम आएगा it can be within second, जिसको हम कहते हैं री इनकारनेशन। जैसे कोई एकदम बच्चा पैदा होता है दो तीन साल में, तीन चार साल में वो कहता है मेरा पास्ट ऐसे था, मैं उस घर का हूँ। किसी सोल को ना अपनी जर्नी बहुत जल्दी मिल जाती है, किसी को बहुत साल लगते हैं, ठीक है। तो हम एस्ट्रल लेवल से देन रियलाइजेशन से कॉजल लेवल, फिर आप जाते हो ग्रेटर कॉजल लेवल, फिर स्पिरिट फॉर्म में। अगर से आप मेडिटेशन के एक ऐसे लेवल होती है जहाँ आप किसी की ना एक इंट्यूशन पावर आपकी इतनी बढ़ जाती है, आपको पहले पता चल जाता है कि ना इनका लाइफ स्पैन मतलब ये एंड। अब ऐसे होता है जैसे मैं किसी को मिलती हूँ या जैसे मेरे फ्रेंड थी उसके ब्रदर हॉस्पिटल में थे, तो मैंने उनके फादर को बोल दिया था कि आईसीसीयू में है तो आप इनको वापस ले जाओ, थ्री डेज़ की लाइफ है इनकी। मतलब कभी-कभी लगता तो बहुत बुरा है बोलते हुए, बट वो आपकी ना वाइब बॉडी से आपकी ऑरा में वो चीज़ आ जाती है, कहाँ प्रिडिक्ट कर सकते हो कि ना वो सोल की जर्नी, क्योंकि सोल जब बॉडी से जब टाइम आता है जब उन्होंने बॉडी छोड़ना होता है तो वो क्या सिक्स मंथ से पहले ही ना डिस्कनेक्शन शुरू होती है आपकी। जैसे फिजिकल बॉडी एट लेयर्स के बाद ना आपकी फिजिकल बॉडी होती है, उसके बाद आपकी लाइफ, तो वो फिजिकल बॉडी से डिटैच होना शुरू हो जाती है, तो आपको सेंसेशन आनी शुरू हो जाती है।
अच्छा।
तो आप जैसे जाते हो या किसी सिक पर्सन है या, और टैरो भी ऐसी चीज़ है जिसे आप डेथ हंड्रेड परसेंट प्रिडिक्ट हो जाती है, बट हम करते नहीं हैं, हम नहीं करते हैं, अगेंस्ट है, इसीलिए हम ना कभी भी एक डेथ की नहीं प्रिडिक्ट करते हैं और एक जेंडर की नहीं करते हैं।
बट मैम ऐसा कहा जाता है ना कि नहीं करना चाहिए प्रेडिक्ट क्योंकि ये नेचर के अगेंस्ट है।
जो कोई पूछता है मेरा लड़का होगा या you know लड़की, वो हम नहीं करते बिकॉज अगेंस्ट नेचर है।
मतलब for clients you don't do, आप उनके लिए नहीं करते हैं लेकिन अपने अपने
I never do इट, पता चल जाता। हाँ, यहाँ हम बोल देते हैं कि ना बहुत क्रिटिकल कंडीशन है तो आप थोड़ा सा ना ध्यान रखो, आप वही कह सकते हो, आप ये नहीं कह सकते हो कि the person is gone.
Ma'am थोड़ी टैरो की ही बात करते हैं, थोड़ा आप बताओ कि आपका तरीका क्या है टैरो करने का और आपके क्या कार्ड्स कुछ अलग हैं या?
अलग तो नहीं, इट्स लाइक यू नो सारे टैरो कार्ड्स जो होते हैं ना, कोई लव कार्ड्स हैं, कोई लेट्स से हेल्थ के हैं, बट मेरा जो पैक है ना और द वे आई टीच वो होता है आप कोई भी पैक उठा लेंगे उसमें दे आर 78 कार्ड्स होते हैं, ठीक है। वो 78 कार्ड्स वो डिपिक्ट करते हैं आपके 78 बर्थ, जैसे हम कहते हैं 86 बर्थ्स, 86,000 बर्थ्स के बाद ना एक ह्यूमन लाइफ आती है, तो वो 78 कार्ड्स में ना आपकी सारी बर्थ की ना पूरी from your first birth till your present and what your future is going to be. जैसे आपके फ्यूचर में, जैसे हम कहते हैं संचित प्रारब्ध जो अब है और आगामी जो आपकी फ्यूचर है, तो उसके बारे में आप सारा कुछ कह सकते हैं। तो एक कार्ड लेके ना, जैसे आप कोई भी एक पैक लो तो उसमें आपकी इतनी डिटेलिंग होती है, अगर से आप एक परफेक्ट टैरो कार्ड रीडर या इतनी डेप्थ में आप करते हो तो आपकी पूरी लाइफ की ना फ्रॉम द फर्स्ट बर्थ से, जैसे एक इंसेक्ट से फिर बंदा कौन से जन्म में मतलब क्या बनता है, उसके बाद व्हेन यू बिकम, और उसके बाद जो 78 कार्ड you know thousand जब बर्थ के बाद आपके जो सेवन होते हैं, जो हम बोलते हैं ना सात जन्म के रिलेशनशिप्स, वो सात जन्म ह्यूमन बीइंग के लाइफ्स होते हैं, और वो that comes to 78 and 7 is 85। एक बर्थ होती है जहाँ आपकी रियलाइजेशन होती है, तो तभी ये सारे जो सेंट्स होते हैं या सेजेस, ये सारे जो रिलीजियस लीडर्स होते हैं, ये सारे रियलाइजेशन के उस पर आते हैं, हम जिसको कॉजल लेवल कहते हैं। तो वो वहाँ रियलाइजेशन के बाद वो जाते हैं ग्रेटर कॉजल लेवल में। तो एक टैरो कार्ड पैक से आप अपनी लाइफ की पूरी हिस्ट्री देख सकते
मैम ये सबके साथ होता है कि एक जन्म हमें ऐसा मिलेगा ही मिलेगा जहाँ हम सबको रियलाइजेशन होगी होगी?
हो। That is the only you know last में आपके पास चॉइस ही ये रह जाती है, क्योंकि आप देखो आप उस रब के अंश हो, right, you are part and parcel of the almighty. जब आप कहते हो अंश हो तो हर में रब है, राइट। अगर से आप देखो देर समथिंग कॉल्ड आपके आकाशिक रिकॉर्ड्स, अगर से वो होती है आपकी इनडिस्ट्रक्टिबल टैबलेट ऑफ लाइट, आपकी हर एक्शन एक ह्यूमन बीइंग की जो आपकी एक्शंस होती हैं, आपके थॉट्स होती हैं, उससे आपकी past, present and future related होती है। तो फिर हम अगर से इटर्नल बात करते हैं, जैसे लॉर्ड बुद्धा की बात करते हैं, उन्होंने ना रियलाइजेशन, बिकॉज वो किंग के लड़के थे, बट व्हेन रियलाइजेशन आई थी तो उन्होंने वो दो चीज़ें थी, एक उन्होंने एक आकाश और एक निर्वाणा, इन्हीं की बात करी। आकाश इज़ अगेन यूनिवर्स। तो आपकी रियलाइजेशन जब तक आप वापस उस यूनिवर्स से नहीं जुड़ते हैं, आप अपने आप को रियलाइज़ नहीं करते, आपकी लाइफ साइकिल नहीं ख़त्म होती, तो आप ऐसे योनियों में घूमते रहते हैं। दैट इज़ वाई वो 78,000 बर्थ्स की बात।
मतलब मैम अगर हम चाहें, जैसे मान के चलो आज मैं सोचता हूँ कि मेरे को मोक्ष प्राप्ति करनी है, मेरे को इनलाइटन होना है, और मैं उस उस इंटेंशन से मेडिटेशन शुरू कर देता हूँ, है ना, और मैं इनलाइटन हो भी जाता हूँ, तो ज़रूरी है कि क्या ये मेरा वही वाला साल हो कि मैंने क्या वो मतलब मैं सब मैं ये जानना चाह रहा हूँ क्या आ, वो सारे बर्थ लेना ज़रूरी है जितने नंबर्स हमने कहा?
हाँ जी, हाँ जी, नहीं बिल्कुल नहीं। क्या होता है अगर से आप जो बर्थ तो लेते हैं आप, मगर अगर से आपको इस उम्र में, जैसे you are a kid now, ठीक है, अब उस हिसाब से देखो, अगर से आप अब सडनली you know एक ऐसा मोड़ आया था लाइफ में जब आपने बोला नहीं मैंने ना इससे हट के I want to go to, वो आपकी वही बर्थ होगी जहाँ आपकी रियलाइजेशन है, ठीक है, और आपने पास्ट में कहीं ना कहीं उस रूट को छोड़ के आए हैं, तो वो आप उसको कंटिन्यूटी इस एज में फिर शुरू कर दिया, तो that can be your last birth. तो आप उसकी रियलाइजेशन, जब आप रियलाइजेशन की तरफ जाओगे फिर आप सबसे कट कर दोगे, आपको कोई you know स्थिर में आ जाते हो जहाँ you don't want anything, हर चीज़ में ना एक स्टेबिलिटी दिखती
तो मैम ये हर ह्यूमन बीइंग का वो वो स्टेज आएगी।
आएगा आएगा, क्योंकि हर को लास्ट में ना you have to become one with God.
तो अच्छा।
तो इसलिए तो
और मैम इसमें आगे अगले जन्मों का भी पता चल जाता है, जैसे आप बता रहे हो कि और भी।
हंड्रेड परसेंट हाँ जैसे एक Past Life होती है, फ्यूचर रिग्रेशन भी होती है।
अच्छा।
तो आप अगर से आप प्रेजेंट में आप देखोगे, जैसे मेरे कई इंसिडेंट्स हैं जहाँ मेरे स्टूडेंट्स को मैंने मतलब क्लाइंट्स आते हैं Past Life में ले गए, तो वहाँ मेरे घर के पास एक डॉक्टर हैं, तो उनकी लाइफ में ना बहुत अच्छे डॉक्टर हैं, बट कहीं ना कहीं ना उनकी बेटी भी सफ़र कर रही है और उनके रिलेशनशिप्स में भी प्रॉब्लम थी। तो science is something past life किसी को नहीं मानती, बट वो मेरे पास आए थे, उन्होंने बोला कि क्योंकि एक Personal फैमिली फ्रेंड भी थे, तो मैं बोली आप Past Life करा के देखो। Past Life में उन्होंने देखा था कि उन्होंने ना हर रिलेशन को डिस्कार्ड करा था, एंड जितनी बार वो Past Life में, अच्छा एक लाइफ नहीं होती, आपको कभी चार पांच लाइफ दिख जाते हैं, तो फिर that helps के प्रेजेंट को मैं कैसे बैलेंस करूं ताकि मेरा फ्यूचर अच्छा हो। तो फिर आप अपने आप को हील कर सकते हो। That is why you know Akashic record में आपसे कह रही हूँ कि आप खुद जाके अपने पास्ट में देख सकते हो। एक मेडिटेशन है Past Life रिग्रेशन, जिससे आप अपने पास्ट लाइफ्स को देख के अब आप उसको हील करके आपके फ्यूचर को आप चेंज कर सकते हो।
मैम अगर अगर फ्यूचर हमने कुछ देख लिया तो फिर हम आज से ही उसे चेंज करना शुरू कर दें अगर, तो क्या वो चेंज हो जाएगा?
हाँ जी, हंड्रेड परसेंट, बिकॉज तभी तो मैं आपसे कह रही हूँ।
मैम बट वो फिर नेचर के अगेंस्ट नहीं चले जाएंगे?
नहीं नहीं, अब देखो destiny is never by chance, it's always by choice. आज आप you have done your B Tech right, and you have done your honours, B Com honours as also you,
B commerce, yes.
B com honours same.
आप इस लाइन में, ये आपकी चॉइस थी राइट, आपने चूज करके इस लाइन में आज अगर से आपने तरक्की करी है, जहाँ बैठे हो या आपकी प्रोग्रेशन मैं बहुत देखती हूँ, क्यों? बिकॉज आपकी हार्डवर्क है और वन शुड ऑलवेज सी के you know, और गाइड भी आपको वही करना चाहिए जहाँ इट्स नॉट स्टडीज़, आपने ये पढ़ लिया तो आप यही बनोगे, ऐसा नहीं होता, ये आपकी अपनी चॉइस होती है। तो that is why it's not against nature.
But ma'am destiny के लिए तो ये कहा जाता है कि ऑलरेडी लिखी हुई है, यू चेंज तो कर ही नहीं सकते आप।
नहीं, डेस्टिनी तब तक होती जैसे संचित कर्मास होते हैं आपके, उसी से आपकी बर्थ होती है, प्रारब्ध। अब अगर से इस लाइन में जैसे आप लोग इतने एस्ट्रोलॉजर से मिले हो सब कुछ, you have a vast knowledge, karmas क्या है, है ना? तो आप क्या करते हो, आप इस उम्र में यंगस्टर्स हो, आप इसको मोल्ड करते हो, तो आप क्या कर रहे हो, आप अपने कर्म खत्म कर रहे हो। तो डेस्टिनी जैसी कोई चीज़ नहीं होती, उसको आप क्या करते हो, उसको और पोस्टपोन कर देते हो। कोई लाइफ में कोई इंसिडेंट होती, जैसे you talk about Swami Yogananda, और उनके आप अगर से पढ़ते हैं तो and you know when one of his gurus जो उनको इनिशिएट करने ले गए थे, तो पहले था डेस्टिनी के you know he won't live long, तो फिर उनके पेरेंट्स से पहले तो होती थी दीक्षा देना होता है तो उन्होंने बोला आपका ऐसा कोई लड़का होगा, बस बिटिया थी, तो उन्होंने बोला उनको लेके ना फिर बोलते आपने ना इतने साल में मेरे पास भेजना है because मैंने उसको अपना डिसाइपल बनाना है। तो नाइन इयर्स या समथिंग, तो उन्होंने बोला इनकी लाइफ ज़्यादा नहीं है, बोलते ये मेरे साथ जाएगा। तो नाइन इयर्स से लेकर मैक्सिमम ट्वेल्व इयर्स या थर्टीन इयर्स, अगर से आप देखो आजकल हम मृत्युंजय मंत्र सब किस लिए पढ़ते हैं, you know the story about that also. तो ये जब मेडिटेशन uh, करते करते ना जो इनकी डेथ जो लिखी थी वो स्लिप होके ना ही हैड अ फॉल, तो उनको पेट में अपनी चोट लग गई थी। तो वो एक बहुत बड़ी जो चीज़ होनी होती है ना वो एक छोटी चीज़ में बन के निकल जाती है। इसलिए destiny is never, you know, it's not destined. हाँ, कोई कोई चीज़ें होती है you know जो लाइफ में बदल, क्योंकि आपके कर्मास इतने स्ट्रांग होते हैं पिछले जन्म के, तो उसकी एक सफरिंग लेवल उतनी होएगी
बट आप वही जहाँ पे आप बर्थ ले रहे हो, जिस हिसाब से आपकी डेथ होगी, ये सब तो ये तो चेंज ही नहीं कर सकता ना इंसान।
नहीं। और आप बर्थ भी अपनी चॉइस से लेते हो, अपने पेरेंट्स, अपने ब्रदर्स, अपने सिस्टर्स, अपना सोलमेट।
ये कैसे चॉइस मिले?
क्योंकि जैसे मैंने कहा आपकी ना, जैसे किसी की डेथ होती है वो एस्ट्रल लेवल में ना आप जब वेट करते हो नेक्स्ट बॉडी के लिए, क्योंकि एक कार्मिक साइकिल होती है, आपने वो लाइफ मतलब साइकिल से जब मैंने बोला लास्ट बर्थ में आके मोक्ष होती है, जैसे रियलाइजेशन तब होती है, नहीं तो इस साइकिल में आते हो तो आपके सामने ना एक एली ऑफ पेरेंट्स होती हैं, वो चॉइस देते हैं कि इतने हैं कपल्स, तो आपने आप अपने पेरेंट्स चूज़ करते हो, अपने ब्रदर्स सिस्टर्स, यहाँ तक आपके सोलमेट भी आप खुद ही चूज़ करते हो।
अच्छा, हम वैसे परेशान हो रहे हैं बताओ। सो
<laughs>
तो ये पहले ही चूज हो जाते हैं जन्म लेने से पहले।
नहीं, आप चूज करते हैं बिल्कुल। आप अगर से देखो आप चूज करते हो। अच्छा, कोई कोई केसेस में, because मेरे को ये भी क्वेश्चन था शादी के बाद फिर डिवोर्स क्यों होती है। आप एक्चुअली ना जिसको चूज करते हो, जैसे होता है कि एक सोलमेट होता है, एक किसी के साथ कार्मिक आपकी कनेक्शन होती प्रीवियस बर्थ से, तो आपने उनके साथ इतना ही टाइम निकालना होता है। आप देखो अगर से आप अपने फ्रेंडशिप्स ले लो, आप तो you must be friends for long, but otherwise कोई कोई फ्रेंड्स होते हैं जिसको आप एक टाइम तक बहुत क्लोज होते हैं, सडनली दे डिसअपियर, बिकॉज आपका लाइफ स्पैन या वो टाइम उनके साथ आपका उतना ही होता है, क्योंकि आप अपनी चॉइस से ले आते हो। हाँ, बस इतनी। वैसे तो कितने रिलेशनशिप्स होते हैं जो टूट जाते हैं। अच्छा, कहीं कहीं आप देखोगे आफ्टर बर्थ इन्फेंट्स की डेथ हो जाती है, क्योंकि वो बॉडी ना वो सोल को एक्सेप्ट नहीं करता, तो वो इन्फेंट्स अपनी ना उनका योग होता है तो वो अपने आप ही छोड़ के चले जाते हैं। तो ऐसे भी होते हैं।
मैम लेकिन ये सब ये सब एक कॉन्शियस डिसीजन नहीं कह सकते ना इसे हम, मतलब वो सोल का कॉन्शियस डिसीजन होगा, लेकिन अभी अगर हम सोचें उसे अपने एट प्रेजेंट इस बॉडी में बैठ के, तब तो हम यही कहेंगे कि हम अपने अपनी फैमिली नहीं चूज करी।
कॉन्शियस नहीं, वो तो ठीक है, बट क्या होता है ये इंसिडेंट्स आपकी लाइफ में हो क्यों रही है फिर?
उसका एक मतलब होता है ना, वाई इज़ इट हैपनिंग. देखो अगर से आप किसी को चूज़ करते हो, आप कोई प्लेस जाते हो, चलो हम एग्जांपल लेते हैं, कोई जगह आप जा रहे हो, वहाँ जाके ना आपको या तो एक रिपल्शन हो जाती है, या बोलते नहीं यार, किसी से मिलते हो आप एकदम बोलते हो कि मैं उससे बात नहीं करनी, मुझे ना एक आती है ना आपको एक रिवल्शन हो जाती है। वो क्यों? क्योंकि आपके पास से कनेक्टेड होता है, ये आप रियलाइज़ नहीं करते हो, बट आपका सोल जैसे मैंने बोला शाश्वत होता है, उसका एक आप कितने
तो मैम
लेकिन मैम
जन्म
ये फिर
मैं इसे ये कहूँगा कि एट प्रेजेंट उस टाइम अच्छा नहीं लग रहा। अब ज़रूरी थोड़ी वो Past Life में था इसलिए अच्छा नहीं लग रहा।
नहीं, बट आप
किसी का नेचर एट प्रेजेंट मुझे वाइब्रेशन अच्छी नहीं आ रही एट प्रेजेंट तो मैं रिपल्स कर रहा हूँ, बट ज़रूरी नहीं हम उसे पास्ट से जोड़े।
नहीं हो सकता है, नहीं नहीं वो तो नहीं ज़रूरी है, बट कभी ऐसे होता है आप किसी को मिल रहे हो, ठीक है, और आप उस बंदे से कंफर्टेबल नहीं हो, या आप कोई रिलेशनशिप ले लो, जैसे अब फैमिली रिलेशन से ले लो, या किसी के ब्रदर्स में बनती नहीं है विदाउट एनी, बचपन से ही नहीं बनती है, होती है ना कि एक दूसरे को बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकती, आप कजन्स में होते हैं ऐसे, सबकी उसके साथ बनी होती है, आपकी बिल्कुल ही नहीं बनती है विदाउट रीज़न। बट ये क्योंकि ये कोई ऐसी एनर्जी होती है जो पास से आप लेके आए हो, तो और वो भी लेके आए हो, तो वो क्लैश होती है।
बट मैम अगर आप कह रहे हो कि हम अपने ब्रदर सिस्टर सब चूज़ करते हैं और दो भाइयों में नहीं बनती, तो चूज़ करने का ऑप्शन होता तो हमें पहले नहीं पता होता कि इससे तो मेरी बनेगी नहीं।
हाँ जी, आपके अपने ब्रदर्स, नहीं नहीं आपके अपने ब्रदर्स, जैसे आपके सिबलिंग, कोई कोई एक ही लड़का होता है, हाँ। है ना फैमिली में, वो नहीं चाहता कोई हो, मतलब हाँ। मेरी, तो वो सोल अकेला ही आता है। I am talking about your own brothers and sisters या पेरेंट्स, वहाँ तक वो आपकी अपनी चॉइस होती है।
तो मैम इसमें फिर अगर देखा जाए अगर फैमिली सेलेक्ट करनी है, चूज़ करनी है, तो वो हमारे कर्मास पे डिपेंड करता है, पेंडिंग कर्मास या फिर कुछ हमारे आकाशिक रिकॉर्ड खराब होते हैं, उस हिसाब से हमें कुछ सेलेक्टिव लोग ही दिखते हैं कि यहाँ यहाँ जाना, बिकॉज ये कौन चाहेगा कि यार मैं अच्छी फैमिली में ना जाऊँ मैं, बिकॉज लोग
हाँ जी, नहीं नहीं वो पता
अमीर
जन्म
है, हाँ
फैमिली
लेते हैं,
ये तो
में ना जाऊँ।
लोग जन्म लेते हैं थोड़ी फाइनेंशियली लो फैमिलीज में, कार्मिक होता है वो।
राइट राइट, नहीं वो कार्मिक होता है, कार्मिक पता क्यों? कार्मिक हंड्रेड परसेंट। देखो आप अगर से जैसे न्यूमरोलॉजी में हम कैलकुलेट करते हैं ना, हम एक लाइफ साइकिल कैलकुलेट करते हैं, ठीक है, every nine years, every seven years, ठीक है। When you talk about seven planets, God took seven days to make the world, ठीक है। प्लैनेट्स तो सेवन ही है, राहु और केतु तो डस्ट है, इसको हम प्लैनेट्स नहीं गिनते। Even if you talk about माता के रूप भी आप सेवन इंपॉर्टेंट रूप गिनते हैं। तो आप अगर से देखोगे तो when you are talking about this, आपके कर्मास कैसे होते हैं? फर्स्ट फोर इयर्स आपके मदर के लिए होते हैं। इसलिए बच्चा जब when a new born child is always attached to the mother, देखो when it comes out into the world, जैसे दुनिया में आता है, जैसे माँ का हाथ लगते हुए बच्चा चुप हो जाता, किसी और के हाथ में रोना, ये मदर के फोर फर्स्ट ईयर्स वो कर्माज होते हैं जो वो सोल ने वापस देना है उस बॉडी के लिए। तो आप अपने बच्चे को जहाँ से चूज करके लेके आए, वो जो सोल कनेक्ट करता है, कितने आपकी लाइफ्स की एक सोल होती है वो आती है। कई कई आप देखो उसके बाद थ्री इयर्स होते हैं फादर के, ठीक है, सेवन इयर्स हो गए।
एट्थ ईयर में फर्स्ट उसका कर्मा बनना शुरू होता है, नाइन्थ ईयर में उसका फर्स्ट कार्मिक जर्नी शुरू होता है। तभी हम बच्चे जब छोटे होते हैं हम बोलते हैं ना बच्चों को छोड़ दो, करने दो जो करते हैं, क्योंकि उनको कर्मास का पता ही नहीं होता। तो that is one way if you see karmic होती है कनेक्शन आपकी।
अच्छा। अच्छा मैम, अब हम सोल की और कर्मों की जर्नी की बात कर रहे हैं, तो अ, क्योंकि आपके पास इतनी नॉलेज है, वैसे मैं यूजुअली ऐसे सवाल पूछता नहीं, बट क्योंकि आपके पास इतनी नॉलेज है मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ। एक बड़ा आजकल वेस्ट में एक बहुत कल्चर चल रहा है, सेटैनिक कल्चर इसको कहते हैं, कि आप अपनी सोल जो है वो ट्रेड कर लेते हो और बदले में जो शैतानी शक्ति या ईविल एनर्जी या सेटन या लूसीफर जो भी ऐसे नाम है, वो आपको सक्सेस, फेम और ये सब देते हैं।
हम्म, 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 हम्म।
और ऐसा कहते हैं जब आपने अपने का अ, मतलब कर्मा, मतलब जो डीएनए है बेसिकली वो ट्रेड कर दिया, तो जो इस लाइफ की आपकी डीएनए थे वो ख़त्म हो गए। अब आप पास्ट के जो कलेक्ट करके आए हो वो आपके साथ अभी हैं, और वो ऐसा भी हो सकता है कि शेप शिफ्टिंग होती है, जैसे आप पिछले जन्म में कोई रेप्टाइल थे तो आपकी आंखें वैसी हो जाएंगी, ऐसा कुछ बहुत सारी वीडियोस में भी आ रहा है, फॉरेन सेलिब्रिटीज़ के साथ भी हो रहा है मोटा मोटा। तो क्या आपको लगता है, आप इस साइंस में मानते हो, ऐसा हो सकता है कि आप अपनी हाई एनर-, हायर एनर्जी को सोल ऑफर कर दो?
सोल ऑफर कर रहे हो।
ऑफर कैसे कर रहे हो आप? आप अपने गुड डीड्स देते हो, आपने देना जो आप देते हो आप गुड डीड्स देते हो, ठीक है।
अच्छा।
ये गुड डीड्स कैसे, हम यहाँ इंडिया में भी है, ये इंडिया में ना सेमी पावरफुल, ये अगर से आप जयपुर चले जाओ, ऐसे ना कई कई लोग बैठे होते हैं। एंड there is an example, एक बहुत बड़े पंडित जी हैं, मैं ऑफिशियली उनका नाम नहीं देते, वो पता क्या था, ये ट्रेड कर सकते हो आप। क्या करते हैं, आप जाते हो जैसे अघोरीज का सुना आपने, तो वैसे ना शमशान में जाके होते हैं, वो आपसे ट्रेडिंग कराते हैं। अब ये अघोरीज क्यों बैठे होते शमशान में? किसी की डेथ होती फोर्थ डे के बाद सोल राइज होता है, तभी तो वो चौथा करते हैं। थर्टीन डेज के बाद वो सो, सोल को एक एनर्जी मिलती। कभी किसी सोल को ऐसे भी नहीं पता चलता कि मैं मर चुका हूँ या मर चुकी हूँ, यहीं घूमते रहते। वो फोर्टी डेज के बाद उनको रियलाइज़ होता कि इस दुनिया में मेरी कनेक्टिविटी कोई नहीं है। अब जो हम गोस्ट बोलते हैं, स्पिरिट्स ही होते हैं, पोल्टरगाइस्ट होते हैं, दे आर ऑर्ब्स हैं। कभी आप देखते हो घर में बैठे हैं, कभी मार रहे हो तो कोई मतलब आवाज़ आती है, कोई शीशा गिर गया या कुछ है, बोलते कोई है। ये चीज़ें होती हैं, ऐसा नहीं है। क्यों? क्योंकि वो स्पिरिट को नहीं पता होता कि मेरा टाइम आ चुका है वर्ल्ड से जाने के लिए। अब आप जो कह रहे हो ना, वो चीज़ें होती है। ये क्या करते हैं, वहाँ बैठ के जो अघोरीज होते हैं तो वो बैठ के they wait for that soul. अब वो डिस्टर्ब्ड सोल हो या कुछ हो, उनमें वो पावर होती है वो सोल को कंट्रोल करने। अब ये जितने जाते हैं ये ब्लैक मैजिक करते हैं, वो ब्लैक मैजिक होती क्या, एक एनर्जी है।
वो ब्लैक या वाइट नहीं होती या नेगेटिव या पॉजिटिव नहीं होती, ये आप एनर्जी को जिस तरीके से यूज़ करते हो।
जो कमांड दिया जाएगा।
क्योंकि आप देखो अगर से डिवाइन होती है, आप उसको अगर से डार्क के लिए उसको तो उसको ब्लैक कर देते हैं हम, क्योंकि वो मिस्टेक हो जाती है। वैसे देखा तो इवन if you अगर से देखो आप भगवत गीता में बड़ो कृष्ण से ना अर्जुन भी यही सवाल पूछता है कि how can you से एक ही एनर्जी होती है। तो यही दुर्योधन को देखो बोलते सब में एनर्जी तो एक ही है, आपने इसको यूज़ कैसे करा है, इट डिपेंड्स. तो आप जो कह रहे हो ना ये सच होती है, बट बाद में पता क्या होता है, एक बार आपने अपने दे दी है डीएनए, आप वो सारी चीज़ें हासिल करते हो, उसके बाद वो वापस जब माँगता होता है ना, आप टोटली बर्बाद हो जाती है। ये सच है, ये वेस्ट में नहीं है, ये इंडिया में भी होती है। तो एक्चुअली जो तांत्रिक विद्या होती है ना वो होती यही है, तो आप कर सकते हैं। अब एक है जयपुर में जो उन्होंने करा है, तो उनके पास नाम, पैसा, शोहरत सब कुछ आ गया था, but he had two daughters. वो क्या था, जब आहिस्ता आहिस्ता ना आपको वो इतनी उसकी वो मिल जाती है कि नो हाँ आज मेरे पास ये, हर चीज़ आपको ना आसानी से मिलनी शुरू हो जाती। बट एक टाइम आता है जब आपका, जब वो डिपार्ट करने का ना उनका, क्योंकि एक पीरियड होती है, तो वो आपसे सब कुछ वापस माँगता है, यहाँ तक डेथ भी हो जाती है। ये तंत्रिक विद्या होती है,
इसीलिए ही कहते हैं मैम कि वो इन एक्सचेंज मांगते भी हैं कि किसी आपका कोई फैमिली मेंबर आपने वो कर दिया ऑफर।
कुछ भी होता है, कुछ भी होता है, ये होता है,
अगर ट्रेडिंग हो रही है फॉर एग्जांपल जैसे इसने बोला कि डीएनए दिया और फेम और लग्जरी और मनी आ गया तो फिर ट्रेड तो खत्म ना उसके बाद भी वो फिर और और मांगते हैं।
क्योंकि फिर आपने कंट्रोल दे दिया ना। डीएनए होता क्या है, डीएनए आपका होता है, दिस इज़ योर आइडेंटिटी. आपने अपनी आइडेंटिटी, अपनी बर्थ, अपना जो वजूद है, you know, आप पीछे पास से भी जो लेके आ रहे हो, आपको एक रब ने एक ऐसा अंश दिया, आप किसी के थ्रू कितने सारे कनेक्टेड होते, पेरेंट्स कनेक्टेड होते, ब्रदर सिस्टर सभी कनेक्टेड होते। आप किस किस की ट्रेडिंग कर रहे हो, कितने लोगों की कर रहे हो, कितने सोल्स की कर रहे हो। एक्चुअली फिजिकल बॉडी नहीं होती, आप अपने सोल की ट्रेड करते हो।
बट मैम इस केस में आपके चलो गुड कर्मा तो ख़त्म हो गए, और ऐसा कहते हैं कि जो लोग ऐसे जो ऐसे डेथ होती है तो वो बहुत नीचे कोटि में जन्म लेते हैं, कि मतलब कीड़े मकोड़े बनते हैं, तो ऐसा होता है सच में?
हाँ जी, होती है। अब आप अगर से देखो ना, कोई मर्डरर्स होते हैं या कुछ होते हैं, फिर उनकी तो स्ट्रगल तो फिर वहीं से शुरू होती है, क्योंकि एक ह्यूमन लाइफ पाने के लिए आपको उस इतने जन्म के बाद आपको एक प्रॉपर ह्यूमन लाइफ मिलती है। उसके बाद अगर से if you are acting like an animal, अगर से आपने हरकतें ऐसी करनी हो तो फिर आपको फिर वहीं से शुरू करना पड़ता है।
और हम जैसा आप कह रहे थे कि कार्मिक है, तो उस वे में उस सोल को चूज करने का मौका नहीं मिलता कि मैं इस फैमिली में हो जाऊँ अगर कार्मिक है तो, क्योंकि उसको वो भुगतना ही है।
नहीं, भुग, ये जो आप कह रहे थे ना डेस्टिनी, वो जो कर्मास भुगत के देन चॉइस तो होती है, बट आप बड़े बड़े फैमिलीज देखते हो, बहुत अच्छे rich families, well to do family, उनके बच्चे टोटली बर्बाद हैं, होते हैं ना, कई एग्जाम्पल्स हैं। क्यों? क्योंकि उनका जो पीछे संचित कर्माज ऐसे होते हैं जो उनकी सफरिंग होती होती है, चाहे वो ऐसे भी जन्म ले ले, चूज करके भी ले ले, बट वो जो थोड़ा देना होता है वो तो देना ही होता है, वो तो होती है। अब आपने हाथ ना ऐसे करा था, आपका हाथ दिखाना, मैंने अपना पामिस्ट, अब आप इनके ना वैसे देख लो, इफ़ यू रियली सी, इसमें हेडलाइन आप सब कुछ देखते हो। मैंने एकदम इसीलिए देखा शुभम का हाथ, आपकी फेट लाइन है ही नहीं अगर से देखो तो, ये होती है।
फेट लाइन क्या होती है?
आप अगर से फेट लाइन, आप अपना हाथ दिखाओ <clears throat> देखो इनकी बिल्कुल ही प्रोमिनेंट है फेट लाइन, तो दैट मीन्स सारी लाइफ ना <clears throat> बहुत लाइट है। आप देखो कहाँ है, तो आप अगर से देखो फ्रॉम योर 27 28 के बाद, now you 27 I guess, there is no looking back till your 52।
हाँ,
उसके बाद मतलब जैसे आपने अपनी life, this is what I call कि आप कहते हो ना what is destiny, he has the choice, मतलब ये चूज करने का ये बिल्कुल ही प्रोमिनेंट इनके हाथ में है कि लाइक you know कोई ऐसे डिफाइंड कुछ नहीं है, बट ये हाँ वैसे और अपने दम पे करेगा।
जैसे काम होंगे वैसा रिजल्ट होगा।
और अगर फेट लाइन है तो फिर अब
आपकी फेट लाइन के बाद ना आपकी life line, head line, heart line, आपकी sun line, Saturn line, Jupiter line, वो सारी चीज़ें काउंट होती है। तो मैंने एकदम जैसे आपका हाथ देखा,
मैम मैंने भी आपका हाथ देखा, मैंने मतलब सच बताऊं इतने इतनी लाइंस कभी किसी के हाथ में देखी नहीं, क्रिस क्रॉस क्रिस क्रॉस।
हाँ जी हाँ, ये पता है आपने जैसे पूछा था, ये क्रिस क्रॉस जो लाइंस है ना, ये होती है जो सफरिंग लेवल होती है। अब जैसे मैं आपको बताती हूँ, karmic suffering I am talking about, not that मैं financially something I have by God's grace very nice life, but इस लाइन में मुझे आना ही था। जैसे एक सेवन नंबर पे जो बर्थ लेता है, somebody is born on a seventh, तो उनका जो होता है ना, whatever they come into this world, जैसे उनकी um, पैदाइशी समझो या उनको जो जन्म मिलता है वो कई सेंचुरीज में जाके मिलता है और उनको सिर्फ मोक्ष पाने के लिए मिलता है। जो जितने भी आप ना सिंगल सेवेंथ जो होते हैं उनकी लाइफ में इतनी स्ट्रगल नहीं होती। जो सिक्सटीन वाले सेवन है या ट्वेंटी फाइव वाले सेवन है, अल्टीमेटली जब तक वो स्पिरिचुअलिटी में नहीं आते उनकी लाइफ की साइकिल घूमती रहती है।
ओह।
हाँ, ये भी है। When you talk
तो सेवन वालों को वो फॉलो करना ही होता है वो स्पिरिचुअल पाथ।
अल्टीमेटली इसी में आते हैं, हंड्रेड परसेंट इसी में आना पड़ता है, नहीं तो उनको।
अल्टीमेट। मैम तो आपको रियलाइजेशंस कुछ हो चुकी हैं क्या ऐसा?
हाँ, मैं अगर से पूछो तो बिकॉज एक टाइम पे ना देर वाज समथिंग, जैसे मैं हीलिंग करती हूँ, बहुत करती हूँ, हम ना कैंसर पेशेंट्स के, because I am a reiki grand master, तो कैंसर पेशेंट के सब, तो मेरे गुरुजी ने मुझे बोला था आपने हील नहीं करना इनको, एक लिवर सिरोसिस के पेशेंट थे, तो वो रिलेशन में थे, मैंने ध्यान नहीं दिया, क्योंकि आप जब हीलिंग करते हो आप अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं, मैंने प्रोटेक्शन में कभी डाला ही नहीं क्योंकि वो फैमिली मेम्बर थे, मैंने उनकी हीलिंग कर दी, मतलब शुरू कर दी थी, बट वो डेथ बेड पे ही थे, तब भी मैंने कोई, तो उसका इफ़ेक्ट ना मेरे पे आ गया था। तो I still remember, तो मेरी एक ऑपरेशन हुई है एंड वो डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया था कि मतलब ऐसे 95% चांसेस है बट 5% ना सर्वाइवल के। तो मुझे पता, मुझे अपने रब पे भरोसा है, बट मैंने अपनी डेथ अपने सामने ही देखा, because hospital bed पे you know after the surgery जब मैं अपने रूम में आई थी तो एसी चला, सब कुछ, I was conscious, but मुझे नहीं पता वो ना पल्स गिर रही है, सब कुछ कह रहे थे, बट मुझे ना ऐसी एक लाइट की, वो रूम सारा इतना लाइट से भर गया था एंड मेरी सिस्टर सारे बैठे, किसी को कुछ नहीं दिख रहा था, मुझे एहसास हुआ एंड वो लाइट सिर्फ मेरे ऊपर आ गया था, you know totally आया। उसके बाद I started recovering, मतलब within days I was on my feet.
तो प्रॉपर वाइट लाइट कह
तो ये मेरी एक्सपीरियंस रही है, बिल्कुल ही गोल्डन
मुझे लगा वाइट
सकते हैं आपने देखी।
वाइट लाइट।
लाइट आई फिर आपको यमराज जी दिखे।
तो मुझे <laughs> नहीं,
<laughs> ऐसा सी जैसा
हाँ,
नहीं, बट हाँ,
होता है ना स्पॉट लाइट आ गई कि अब इनका नंबर आ गया है।
कोर्ट रूम खुल गया है।
but I tell you something, ये सच है, there is a power above you, बहुत पावरफुल है। अगर से आप स्पिरिचुअलिटी में हो एंड आप चीज़ों में आपको बहुत कुछ दिखता है, आपकी इंट्यूशन लेवल बढ़ती जाती है।
मैम लेकिन आपको लगता है कि ये जैसे रिलीजियसली भी लोग मानते हैं, जैसे मुस्लिम रिलीजन कुछ मानता है, हिंदू रिलीजन कुछ मानता है, हम लोग मानते हैं कि ये एक चित्रगुप्त होते हैं, वो बैठ के हिसाब करते हैं। कई लोग के साथ ऐसा हुआ है, हम मम्मी से कहानियाँ सुनते हैं कि कोई गया था वहाँ पे लाइन थी, फिर किसी को कहा आपका नंबर नहीं आया, वापस भी आते लोग। तो ऐसा सच में होता होगा कि पूरा हिसाब किताब कोई बैठ के कोई देवी देवता लिख रहा है?
ऐसा नहीं होता है, बट आपका ना देखो हेल हेवन मेरे हिसाब से यही है, आप अपनी सफरिंग यहीं करते हो जो सफ़र करना है, बट जो कर्माज होती है क्या, एवरी पर्सन एक ही लाइफ स्पैन ना, ब्रेथ उतने ही होते हैं सबके। जो बड़े बड़े ऋषि मुनि होते हैं वो सारे दिन में एक या दो ब्रेथ्स ही लेते हैं जब उनकी लेवल वो पहुंच जाती है। आम इंसान तो पता नहीं कितने ब्रेथ्स लेते हैं। तो आपकी जो ब्रेथ्स की होती है ना, कोई कोई बहुत जल्दी लेता है, किसी की एक्सीडेंट हो जाती है, किसी की ऐसे हो जाती है, ये सारी चीज़ें ना it depends on that. But आप जैसे कह रहे हो ना, वो बैठ के हिसाब वाला तो नहीं, बट आपके कर्मास के हिसाब का तो होता है। Not that कोई बैठ के लिखता है, बट आप देखो कोई चलो पॉलिटिकल लीडर ले लो या यंग बच्चा ले लो, वो बहुत रैश था, बहुत उसकी डेथ पे ना किसी को अफसोस नहीं होता, कहते हैं ना, बोलते अच्छा हुआ चला गया। That means उसके लाइफ स्पैन में उसके कर्माज ऐसे थे, उसको आके सफरिंग भी है उसकी, तो क्या होता है तो उसमें वहाँ हिसाब नहीं होता, फिर जन्म लेके आएगा तो फिर बोलते जाओ भाई वापस, तेरे को फिर भुगतना है। तो ऐसा कोई सफरिंग तो यही है, बट वो कर्मास की एक रोटेशन आपकी चलती ज़रूर है।
ओ मैम अच्छा थोड़ा सा आपके फिर से प्रोफेशन पे आ जाते हैं। जैसे हम तांत्रिक और ब्लैक मैजिक की बात थोड़ी देर पहले कर लेते कर रहे थे तो आप लोगों के यहाँ विजिट देते हैं। अगर कोई कहता है मेरे घर में फैक्ट्री में या मेरे वर्क प्लेस पे कुछ नेगेटिव एनर्जी है वास्तु के लिए आप जाते हैं तो थोड़ा बताइए आप उनसे डील कैसे करते हैं फिर आपको कैसी नेगेटिव एनर्जीज महसूस होती हैं क्या होता है वो?
जाती हूँ वास्तु के लिए हाँ। पहले तो ना बिकॉज़ हम जैसे अगर से अपने हीलर्स को देखा या सब ना वो ये सारे पहनते हैं। You know all क्रिस्टल्स पहने होता है ये क्रिस्टल्स हैं।
ये क्रिस्टल्स हैं।
अब ये क्रिस्टल्स ना एक प्रोटेक्ट इसीलिए करते हैं क्योंकि हमें वो एनर्जी मिलती है जिससे हम वहाँ जाके उसको कॉम्बैट कर सकते हैं। तो जैसे जाते हैं ना वहाँ जाते से आपको दिखना शुरू हो जाता है या कुछ एनर्जीज का ना लाइक एक मिस्ट जैसा दिख जाएगा आपको या ये आपको ही एहसास होगा किसी को नहीं। तो यूजुअली या तो ये ब्रेक हो जाता है एकदम ना तो आपको पता चल जाता है कि नो ये एनर्जीज से हैं। ये मेरे साथ एक बार हिंदुस्तान टाइम्स की ना उनकी एक बहुत बड़ा इवेंट था and it was a very big event. वहाँ मैं गई थी, वहाँ मेरा टैरो था, तो वहाँ एक लेडी आई थी तो अपनी फ्रेंड के साथ, तो मैंने अपने क्रिस्टल सब कुछ रखे थे, तो बोलते कि इनको ना सारे, she was married and कह रहे थे कि इनको ना कोई प्रॉब्लम होती है, उनके हस्बैंड भी अब डिवोर्स देने का सोच रहे हैं, मैम इनके टैरो देखो। अब वो जैसे टैरो निकालना था ना, मैंने उनके तरफ देखा तो वो एनर्जी मुझे महसूस हुआ क्योंकि वो दिख रहा था उसके साथ में शेडो कैसा आपके, ऐसा नहीं है वो बोलते ऊपर नहीं चढ़ता, बट वो चढ़ने की बात नहीं होती, वो आपके साथ रहती है, it sticks to your physical body, वो रहता है, वो ऑरा में होता है।
तो आपको मतलब ऐसे शोल्डर पे दिख रहा था ऐसा कुछ कि है कैरी कर रही है वो।
तो साथ ही तो फिर हाँ, तो अब ये जो है ना this are tourmaline करके ना ये क्रिस्टल्स हैं, तो मैंने ना वो रॉक उसको दे दिया था, तो मैं बोली आप ये ले जाओ बिकॉज आई वॉज, मुझे ना थोड़ी अनईजीनेस दिख रही थी, तो वो लेके तो चली गई। हाफ एन आवर बाद ना उसकी फ्रेंड का फ़ोन आया, ये ना वहाँ बेहोश हो गई, तो मुझे थोड़ा सा डर लग गया। मैंने पूछा क्या हो गया, तो बोलते कि नहीं है ना मैम अब ये हमने उसको रिवाइव करा है but now she is okay, और वो अपने आप को ना बहुत लाइट फील करी एंड शी इज़ हैप्पी. तो वो एनर्जीज जो होती है ना वो दिखती है एंड वो आपको महसूस हो जाता है। आप जाओगे ना तो ये या तो एक शेप में दिख जाती है या मिस्ट हो जाती है या एक वॉल पे ब्लैकनेस दिख जाती है, ये चीज़ें दिखती
आपने कभी कम्युनिकेट करा है उनसे कि
हम करते हैं जब एस्ट्रल ट्रैवलिंग करती हूँ तो करते हैं। अब यहाँ बैठ के हम एस्ट्रल ट्रैवलिंग जैसे बॉडी छोड़ के हम ट्रैवल करते हैं,
तो आप मेडिटेशन करते हुए करते हैं ऐसे एस्ट्रल ट्रैवल?
क्योंकि मैं हिप्नो एक्चुअली हिप्नोथेरेपिस्ट भी हूँ, तो तभी तो हम Past Life में ले जा सकते हैं लोगों को।
मुझे लगा हिप्नोटाइज बोल रहे हो हिप्नोटाइज भी कर लेती हूँ।
मैम हिप्नोटाइज कर लेते हो वैसे आप?
हो जाती है अगर से, हाँ हिप्नोटाइज करके तो
कर लेते आप?
आप आप इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हो कोई?
बंदा नहीं नहीं मैं वैसे ही अगर से आ, करना है तो ना ऐसे जैसे मैंने मतलब एक लिटा के ना उनको सुला देती हूँ, फिर उनको अगर देन इतनी कमांड होती है कि <clears throat> अपने हाथ नहीं मूव करना तो नहीं कर पाएगा, कुछ नहीं, ये होता है।
अच्छा।
देन तभी तो आप Past Life में ले जा सकते हो।
ऑल राइट
मैम मैं बेसिकली आपसे जानना चाह रहा हूँ कि जैसे हम आप कह रहे हो मैं हिप्नोटाइज करती हूँ और फिर हम Past Life में जाते हैं।
हाँ जी।
तो अगर मैं सिंपल भाषा में पूछूं कि इसकी क्या गारंटी है जो मैं देख रहा हूँ वो मेरी Past Life है और आप कुछ कमांड नहीं दे रहे, आप मुझे विजुअल नहीं दिखा रहे, मैं सच में अपनी Past Life ही देख रहा हूँ।
ये पता कैसे होता है, जैसे मैंने आपको हिप्नोटाइज कर दिया, मेरे कमांड्स तो बहुत सिंपल होंगे, आपको सिर्फ I put you to sleep, आपको सिर्फ सुला देती हूँ। इन आप अलर्ट हो, आपकी माइंड अलर्ट होती है, तो आप जैसे Past Life में ट्रैवल करते हो, आप वही देखते हो जो आपके साथ हुआ है। ऐसा तो नहीं है आप कुछ इमेजिन कर रहे हो। इमेजिन आप क्या करोगे, इसी प्रेजेंट लाइफ की कर सकते हो या पीछे राजे महाराजे, इससे आगे आपकी कौन सी जा सकती है। इफ़ यू थिंक पास्ट में आप क्या विजुअलाइज क्या कर सकते हो, एजम्पशंस नहीं होती है। अगर से आप एजम्पशंस की बात करो, ये आप एज्यूम नहीं कर सकते हो।
मतलब मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि क्योंकि जैसे मैं आपको बता रहा था कि कई सारे हमारे पास एक्सपर्ट्स भी हैं जो कहते हैं ऐसे फ्रॉड्स भी होते हैं लोगों के साथ कि हिप्नोटिज्म में जो मास्टर है, जैसे वो जो कर गाइड कर रहे हैं, उन्होंने ही कोई स्टोरी नरेट कर दी, हमें तो सुन नहीं रहा, माइंड ही एक्टिव है और वो वही इमेजिन कर रहा है कि अच्छा अच्छा ये।
होती है। नहीं नहीं, क्योंकि हम
मतलब बेसिकली ये होता है कि अब आपको खेत दिख रहे हैं, एक महल दिख रहा है, तो वो कहता है हाँ, तो ऐसे स्टोरी बनती चली जाती है।
बट वो ना अगर से वैसे कमांड दो तो मेरा एक सिंपल थियोरी होता है, मैंने आपको सिर्फ बोलना है कि हियर टू माय वॉइस, और वो एक कमांड होती है, then I put you to sleep. उसके बाद मैंने नहीं आपसे बोलना अब ये देखो वो देखो, मैंने सिर्फ आपको आपके एजेस में दिखाना है। If you are five years old in your past, आपने उसको कैसे देख रहे हो, या फिफ्टीन ईयर्स, आपको पाँच साल के इस, इस प्रेजेंट लाइफ में भी आपको याद नहीं होगा आप पाँच साल में क्या कर रहे हो, राइट right? तो it is like year wise आप ले जाते हो तो आपको समझ आ जाती है, you know when you try to travel तो आपको वो सब कुछ दिखता है। कभी आपको ये होगा कि आप देख रहे हो, आप कोई मतलब विलेज में हो या आप कोई पुराने ना कोई रशियन हो, कोई नॉट नेसेसरी आपने इंडियन ही होना है,
गोरे भी हो सकते हैं।
कुछ भी हो सकते हो। देखो ऐसे प्रेजेंट लाइफ में आप देखो कोई कोई लोग ऐसे होते हैं उनको फॉरेनर से ही एक अट्रैक्शन होती है।
आपके पास मैम कोई आया है जो जिसने बहुत पुराने टाइम का देखा, जिसे कहते हैं कि इजिप्शियन एरा तक का देख लिया हो या कि वो तब का?
एक you know मैं आपको बताती हूँ, ये ऐसे है कि वहाँ बहुत स्टूडेंट्स आते हैं, बहुत मतलब मेरा ये रेगुलर होता है, मेरा अपना इंस्टीट्यूट है जहाँ मैं करती हूँ ये सारे। तो एक लेडी है तो उसके हस्बैंड ना उसे मतलब सिक्सटीन ईयर्स से अलग रहते हैं, तो ही वॉज इन बांग्लादेश और वो इंडिया में। तो वो कहती है कि हर टाइम ही ना मतलब मुझे ये लगता था कि मैं क्यों अलोन हूँ। तो उसने Past Life करानी थी, तो खैर मैंने बोला चलो कर लेते हैं, but I was meeting her for the first time. अब वो मुझसे कुछ पूछ रही थी, मुझे उसका कोई ध्यान नहीं था, मैं उसका पास देख रही थी, मुझे वो प्रेजेंट में जैसे बैठी कुछ नहीं दिख रहा था। उसकी पास्ट में ना उसको दिखाया था, she is a Russian lady, पुरानी कोई ना, और उनके पास रैंचेस हैं, और रैंचेस में क्या है, उसके पास सिर्फ बच्चे और वो अकेली है, उसका हस्बैंड उसके साथ में नहीं था। उसका हस्बैंड ना कहीं गया होता है कि मतलब जैसे टाउन में चला गया कि मैं कमा के वापस आऊँ, you look after the kids. तो वो आता है सिक्सटीन ईयर्स के बाद। फिर उसके बाद ना अगेन उसको उसने बोला, जब मैंने उसको बोला आप अपना Past Life कराओ मुझसे देखेंगे, तो Past Life में she was a Rajput princess थी। तो when she was sixteen years ना, उसके ब्रदर्स ने ना उसको मतलब एक कॉमनर से उसकी जैसे होती है आज भी आजकल अगर से देखो कास्टिज्म बहुत बड़ी चीज़ है, तो उसको ना दे किल्ड हर। और when she was sixteen, वो सिक्सटीन ईयर्स का ना प्यार हो गया था।
क्योंकि उनको किसी से प्यार हो गया था।
तो वो दिखता है आपको, अगर से बोलो तो ये चीज़ें दिखती, you don't have to tell them, but ये एक्सपीरियंस हुई है। मैं काफ़ी मतलब बहुत सेशंस होते हैं ऐसे, आप या तो कैसे बैठे बैठे, अब मैं अगर से यहाँ भी किसी से कनेक्ट ना भी करूँ और से किसी से कनेक्ट होती हूँ तो उनका भी दिखता है।
तो ऐसा भी हुआ है कि आपके पास कोई आया वो बता मतलब उनका Past Life में वो कोई जानवर थे या कुछ मतलब ह्यूमन नहीं थे?
अब ऐसे तो नहीं, बट जानवर तो नहीं, बट टायरेंट्स जो थे, क्योंकि इस बर्थ में मैंने उनको देखा है, वो जैसे बिल्कुल ही ना अपनी फैमिली को इल ट्रीट करते विदाउट रीज़न। रब ने उसको सब कुछ दिया है मतलब, और बट फैमिली को बहुत ज़्यादा इल ट्रीट करते हैं। एंड um, मतलब नाम, शोहरत, पैसा, बच्चे, ऐसी कोई कमी, ब्यूटीफुल वाइफ और बड़ा रिलीजियस बंदा भी जैसे मतलब, बट मुझे लगता था ये सब कुछ ही करता, बट इतना वो रैंडमली ना उनके एकदम सफरिंग बड़ी थी, when he all of a sudden उनको कैंसर हो के उनकी डेथ हो गई। तो जब उनको हुआ था ना, मैं उनके हॉस्पिटल गई थी, तो मैंने उनका देखा अचानक ही उनकी सफरिंग देख के ना, तो मतलब इट वाज लाइक बहुत हॉरिबल सफरिंग थी। तो जैसे मैंने देखा ना, तो इनके पास्ट में दिखा था, he was a very cruel tyrant था, एक किंग, तो उसकी आदत थी यही करना, तो वो ऐसे ही अपनी जन्म ना पूरे ऐसे ही लेके आया। उस टाइम पे मैंने बोला आप इतना वो, फिर ना वो नाम ले लिया उन्होंने, वो लास्ट पाँच छः you know six months वो फिर जॉब करना चाहते ही फॉरगिवनेस मांगना, बिकॉज फिर आप अपनी बर्थ को ना फिर प्रोग्रेशन में ले जाते हो।
तो ये फिर ये वर्क करता है अगर तो फिर वो अपने ये जो बैड कर्मास है उनको धुल रहे हैं?
वो करता है हंड्रेड परसेंट धुल जाते हैं, तभी तो आपकी वो प्रोग्रेशन होती है, इसीलिए तो होती है। हाँ ये होती है।
एंड मैम बहुत क्या मतलब मैं आपका एक्सपीरियंस जानना चाहता हूँ, जब आप किसी को वापस लाना चाह रहे हो, क्या बहुत मुश्किल होता है किसी को वापस लाना या फ्रैक्शन ऑफ अ सेकंड में वो इजीली वापस आ जाता?
नहीं नहीं, अब, अब मतलब काफ़ी टाइम ऐसे हो जाता है क्योंकि वो कमांड्स में उनका माइंड ही अलर्ट होता है, उनको लाना आसान होता है। बट हाँ एक दो बार ऐसे हुआ है एक पर्सन के साथ मैंने उनके पास लिया, क्योंकि जब वो उनको देखा ना, उनको लाइट से देख के उनको एक फोबिया होती थी, जैसे कार में हो या कोई ब्राइट लाइट्स हो या बीम लाइट्स हो गए, सबसे वो डरते थे। तो कहते हैं कि वो बहुत अच्छे लोग, is a very nice guy. तो बोलते हैं कि मैंने पास्ट में अपना देखना है, उनको पास्ट में मैं ले गई थी। तो when he was five years old ना, वो आग में जल गया था। तो वो जो थॉट फॉर्म थी, क्योंकि आपका सबकॉन्शियस माइंड में वो स्टोर होता है, तो क्योंकि as I said soul is eternal, तो वो लेके इस बॉडी में भी जब आए थे वो फियर से ही आया हुआ था। हाँ, वापस लाए में तब थोड़ी सी दिक्कत हुई, बिकॉज वो अपने आप को देख के ना वो कंट्रोल में नहीं आ रहा था। फिर उनके माइंड को शांत करना पड़ता, then you can, it's not easy because past life कराना इट्स नॉट ईजी।
एंड आपकी भी बहुत एनर्जी ड्रेन होती है उसमें।
तो पास्ट
बहुत होती है, बहुत होती है, जाना पड़ता है, क्योंकि हम जब लेके आते हैं हमें पता रजिस्टर होना शुरू हो जाता है, वो अपने आप ही बोलना शुरू कर देता है कि मैं ना इट्स अ गर्ल और अ बॉय, जो भी जाता है Past Life वो सारी अपनी इंसिडेंट्स बताता है या बताती है कि ये ये हो रहा है मेरे साथ, देखो मैं यहाँ हूँ, मैं वहाँ हूँ।
आप भी जा आप भी देख सकते हो जो वो पर्सन देख रहा होता है।
तो आपको तो अपने क्लाइंट्स के जो वो गलत कर्म करके आ रखे हैं आपको सब मालूम पड़ते रहते होंगे, ये ये करके आया, ये करके आया।
हाँ, तो हम बोल भी देते हैं कि आपने ये करा इसीलिए आपकी सफरिंग है।
और वो इस जन्म में धुलवाने के लिए आप उनको रेमेडीज भी देते हैं।
<laughs> हाँ, तो वी से यू नो आपके पास चांसेस हैं अभी आप अपनी लाइफ को, क्योंकि फिर एक तो क्या होता है जब आपको पता चल जाता है, जैसे अब अब हीलर्स हैं, we are healers and all, हम जो गलती करते हैं ना वो सिन हो जाती है, जो आम लोग करते हैं वो उनकी गलती एक मिस्टेक होती है। तो if you can't guide them, अगर से आपने ही रास्ता नहीं दिखाया,
हाँ, तो आप पे तो डबल पेनल्टी लग जाएगी।
लग जाती है।
<laughs>
<laughs> होती है।
सही बात है मैम। थोड़ी बात करते हैं अ, किस बारे में और बात
मैम आपने अपनी Past Life देखी है?
मैंने देखी है, क्योंकि जब मेरा सेशन पहला था तो I was born somewhere in Lebanon, क्योंकि मुझे ना थोड़ा सा ये ट्रेडिशनल जो पुराने कल्चर्स का इसका एक I was fond of this.
क्या थे आप?
आज भी ना ये सारी चीज़ें अट्रैक्ट करती हैं मुझे, पुराने पेंटिंग्स हो गए, इजिप्शियन। तो जब मेरे गुरुजी मुझे ले गए थे तब मैंने देखा था। एंड मेरे ना मेरे छोटे ब्रदर से बहुत अटैचमेंट है, नाइन इयर्स अपार्ट। तो तब भी I was just sixteen I guess, और मुझे आज भी याद है कि इट्स लाइक वो पुरानी लेबनीज़ नहीं होते वैसे, तो I had to cross a river and then go down you know and to my village. तो जब मेरा Past Life करा रहे थे ना, तो ऊपर से जो ट्रेनर थे वो करा रहे थे, बट मेरी जो गुरुजी थे उनको नहीं पता चला था। तो क्या हुआ था, जब पास्ट में मुझे लेके गए, I think you know years back की बात है ये, एंड फर्स्ट टाइम मेरी एक्सपीरियंस थी टू सी माई सेल्फ। तो बोलते कि आपको अटैचमेंट किस लिए, आई वॉज ड्रॉन, मतलब ये ऐसे देखो इजिप्शियन थिंग्स या पुराने स्टोरीज एंड ऑल। जैसे देखा I was sixteen and I had this brother of mine, same nine years की डिफरेंस में।
एंड वहाँ से ना ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ जिससे मैं ऊपर से गिर के मैंने मैंने sixteen I lost my life. तो when I lost ना, my brother died with me also. तो मेरी अब ये बॉन्डिंग जो ब्रदर के साथ ना, I am very protective about him. या हमारी, हालाँकि फोर सिबलिंग्स हैं, बट हमारी बॉन्ड कुछ और है, तो होती है Past Life.
और फ्यूचर भी देखा आपने अपना, जैसे अगले जन्म
फ्यूचर तो अब मुझे आ, <laughs> क्योंकि स्पिरिचुअलिटी में तो बहुत कुछ दिखता है, तो I try to be you know कि वो पाथ दिखता है तो हम
तो मैम आप अब आप स्पिरिचुअल इनफ हैं जो आप कह रहे थे कि भाई किसी एक जन्म में तो रियलाइज़ होता है, तो फिर उसके बाद हम मुक्त हो जाते हैं।
हाँ हो जाते हैं।
तो ये आपका लास्ट है?
तो अब आप अपने आपको लग रहा है?
Hopefully yes, because I want to make it my last.
अच्छा।
क्योंकि ये साइकिल से देखो आप जब से सोल फ्री हो जाता है आपका, अ, सारे कहते हैं ना कि डेथ के बाद you should fear death, there is nothing to fear because once आप, आप लिबरेटेड हो जाते हो। तो लिबरेशन क्या होती है, मोक्ष होती है। फिर आपको ऐसी बॉडी में क्यों, फिर आप वो कर्मास देखो, फिजिकल पेन भी, इमोशनल पेन भी, सब कुछ। अब मैं आपसे कह रही हूँ, अब देखो छोटी छोटी चीज़ें होती है। There is a temple in Kerala, अगर से आप देखो कंसीविंग की आजकल कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है, यंगस्टर्स हैं, शादी हो जाती है, कई कई साल कंसीविंग नहीं होती। ये मेरे ब्रदर के साथ भी ये प्रॉब्लम थी। तो वहाँ ना एक टेंपल है केरला में कॉल्ड मनारशाला करके एक प्लेस है। आप देखो इंडिया में I think that's the only temple, एक प्रीस्टेस होती है, पुजारिन होती है, पुजारी नहीं होते। ये तो ना वो when I talk about Parshuram के डिसेंडेंट्स है ये। तो आप देखो वहाँ जाके जो भी माँगता है ना, hundred percent you know the person has a child. तो वहाँ ऐसी जगह है जहाँ you have snakes all around, मतलब इतने सांप होते हैं वहाँ,
मंदिर के अंदर स्नेक्स
पूरे उसके कोर्टयार्ड में हर जगह आपको स्नेक्स ही स्नेक होते हैं, पेड़ से वो रास्ता अपने आप ही छोड़ देता है।
पैर रख दे कोई सांप पे वो। अच्छा।
बहुत ज़्यादा उसमें वहाँ ना शक्ति इतनी है, वहाँ हंड्रेड परसेंट वहाँ ना कंसीव करता है वहाँ के,
अच्छा।
और कुछ कर, करते नहीं है वो स्नेक्स ना काटते, कुछ नहीं करते।
कुछ भी नहीं करते ना। वो पेड़ों पे, वहाँ ग्राउंड पे, हर जगह होती, कोर्टयार्ड में सब जगह। वहाँ पूजा भी जो करते हैं आप खुद जाके ना वहाँ प्रीस्टेस बैठी आपसे कराते हैं, वहाँ भी सांप होते हैं, बड़े बड़े पेंटिंग्स हैं ऐसे।
तो जो लोग कंसीव नहीं कर पाते वहाँ पर जाके स्पेशल पूजा कराते हैं या फिर जाके सिर्फ ऐसे ही अ,
वहाँ क्योंकि ना वो serpent, five headed serpent king की स्टोरी है उधर, तो वहाँ ना वो आके ब्लेस करके गए तो ना वहाँ जब जाते हैं हंड्रेड परसेंट एक पूजा होती है आम जैसे वो कराते हैं, आपसे ही कराते हैं। बट ये है जैसे एक बच्चा जिसका भी हो जाता है ना, फाइव इयर्स लगातार जाते हैं वहाँ पूजा करने के लिए।
वाह मैम, क्योंकि अभी सांपों की बात हो रही है, एक और इंटरेस्टिंग बात मेरा आपसे पूछने का मन कर रहा है, क्योंकि हमने वो, वो सोल ट्रेडिंग वाली बात करी थी। हम ना कल एक पॉडकास्ट कर रहे थे जिसमें आजकल एक कॉन्स्पिरेसी बहुत चल रही है कि जो आधे वर्ल्ड लीडर्स हैं वो आधे रेप्टाइल्स आधे ह्यूमंस हैं, या रेप्टिलियन रेस इसे कहा गया है कि मतलब बाद में ऐसा जाके रिवील होगा, जैसे हमारे यहाँ पे भी सर्पलोक और काल सर्प दोष और सांपों की बहुत ज़्यादा वो है इम्पोर्टेंस। तो मैं जानना चाहता हूँ आपको इस बारे में कुछ नॉलेज है कि ऐसी कोई ह्यूमन रेस थी या है या होगी या कुछ?
नहीं, ह्यूमन रेस देखो, पहले तो there is always saying हम मतलब एक बंदर से इंसान बने and all those stuff. Of course तब तो reptiles, you talk about dinosaurs, सब कुछ ही थे तब, ऐसा नहीं है नहीं था। अब जो हम थियोरी कर रहे हैं कलयुग की बात करते हैं, राइट? तो कलयुग में क्या हो रहा है कि आपकी माइंड डेवलप हो रही है फिजिकली और द सेम माइंड को हमने hundred thousand times, ten thousand times उसको इतना एडवांस लेके जा रहे हैं, आप पूरी नेचर को ही डिस्ट्रॉय कर रहे हो। तो एक टाइम आ गया, जैसे आप कह रहे हो reptile thinking, it's not that, they animal thinking हो हो जाएगी इन फ्यूचर। क्यों? आपका माइंड ही ब्रॉड होता जाएगा, because your brain becomes ऐसे डेवलप हो जाता है, आप में ना वो ह्यूमैनिटी वाली बात ख़त्म हो जाती है। अगर से आप अभी भी देखो वर्च्यूज़ या वैल्यूज़ क्या रह गया सोसाइटी में, देखा गया तो एवरीथिंग is dying, because सब कुछ ना ऐसे एक सेंसर्ड जैसे हो गई है, कॉम्पैक्ट हो गई, इट्स यू एंड मी और इट्स ओनली मी। तो ये चीज़ें फ्यूचर में आके it can become more you know animal like, जो हार्ड हार्टेड लाइफ हो सकती है, बट रेप्टाइल तो नहीं कहूँगी, बट यस इन ह्यूमन रेस हो सकती है।
मतलब जैसे जैसे ऐसा कहा जाता है कि जैसे एलियंस जैसे होते हैं ना अपीयरेंस वाइज।
अपीयरेंस वाइज नहीं, ये भी साइंस बोलती है कि एलियंस आ जाएंगे नो, बट ये मशीन पीपल हो जाएंगे <clears throat> जैसे इन ह्यूमन तो हो ही जाएंगे।
मतलब बॉडी में शेप, बॉडी शेप चेंज नहीं होगा, मेंटली वो ह्यूमन,
नहीं, बॉडी शेप भी the brain would go big, ख़त्म हो जाएगी।
इंसानियत और ख़त्म हो जाएगी आप।
और आपका ना मतलब जैसे बॉडी प्रोपोर्शनेट जो है वो हो सकता है सिर बहुत बड़ा हो जाए, बॉडी लीन हो जाए, ऐसी चीज़ें हो सकती है। क्योंकि आप क्या आजकल क्लोन कर रहे हैं, क्या कुछ नहीं कर रहे हैं, बिकॉज कहीं ना कहीं जाके आप नेचर के अगेंस्ट हैं, ये चीज़ें हो सकती है।
हाँ,
और मैम जैसे आप केरला की तरफ का बता रहे थे, और भी कोई स्पेशल मंदिर है?
एक है तिरुपति बालाजी, वो है आप तेलंगाना आंध्रा में जाएंगे तो वहाँ है, वर्ल्ड फेमस है।
वो तो वर्ल्ड फेमस है।
वहाँ तो आप जाओ तो ये hundred percent specially for boys दुनिया जाती है, क्योंकि आज वी से इंडिया बहुत प्रोग्रेस, बट आज भी ना वो जेंडर क्राइसिस है, boy and a girl, specially for boys दुनिया जाती है उधर।
हम्म, बिल्कुल।
तो एंड यस बहुत मानता है उस टेम्पल की, तो वहाँ पूजा, स्पेशल पूजा करते हैं, एंड देयर इज़ स्पेशल पूजा जो कृष्ण और राधा की ना वहाँ कराते हैं।
तो वहाँ जाओ तो आपको, हाँ।
हाँ क्या है तो बालाजी की है, बट वो आपको बताते हैं, तो वो पूजा कराते हैं। उसके बाद of course they say it's a son.
वाह। और मैम और कुछ जाते जाते आप जनरल रेमेडीज हमारे ऑडियंस को देना चाहोगे कुछ?
ताकि वो इंसानियत की तरफ बढ़े, जानवर की तरफ ना बढ़े, ऐसा कुछ।
<laughs>
तो एक तो ना पहले व्हेनेवर, मतलब एक जनरली मैं बता रही हूँ, not that first second third fourth ऐसे नहीं, जिस दिन भी आपकी पैदाइशी हो, जस्ट ब्लेस दैट वो day is lucky for you first. सुबह उठते थे ना, first thank God that you are alive first. और आप मतलब अपने घर में जैसे है किसी भी फॉर्म ऑफ गॉड को आप वर्शिप करते हो, बट थैंक गॉड वो ऊपर वो पावरफुल सोल को तो आपने थैंक करना है। उसके बाद ना एक गुड डीड करना है। आप ना एक फाइव प्रिंसिपल्स तो रखने हैं। I will not get angry today ठीक है? I will not hurt anybody today मैं किसी को मतलब तकलीफ़ नहीं दूँगा या दूँगी या दिल ना दुखाऊं या एक मैं कोशिश करूँगा या करूँगी झूठ नहीं बोलूँगी।
दिल ना दुखाऊं।
और जिससे कुछ अच्छा बन पड़ता मैं ज़रूर करूँगी। So I think once you do this ना फिर तो मैं कहती हूँ क्योंकि आप जहाँ सच्चे होते हो आप दिल से कुछ करते हो फिर इससे बड़ी बात तो कुछ होती नहीं है। फिर आपके ना कर्मास बनने हैं ना आपके क्योंकि आप विदाउट एक्सपेक्टेशन करना that is the main thing
ma'am और ज- हम जैसे लोग, जैसे आप जैसे लोग भी हमारे आसपास टीम काम कर रही होती है, किसी से कोई गलती हो गई आपने डांट दिया, बट अब वो काम से रिलेटेड चीज़ है और अगले का दिल घुस- दुख गया उसमें ना चाहते हुए, तब
हाँ हाँ। तो वो तो रिफ्लेक्स एक्शन होते हैं। नहीं बट वो तो रिफ्लेक्स एक्शन है। गलती करी आपने डांट दिया वो कर्मा वहीं ख़त्म हो जाता।
अच्छा।
इसलिए देखो हर मदर आप देखो जैसे बच्चे हैं कोई शरारतें रख मतलब थप्पड़ मार देते हैं। इंटेंशनली कोई सोच के नहीं जहाँ इंटेंशनली आप किसी को हर्ट करते हो वो कर्मा बनता है।
मतलब जब आपको पता है कि सामने वाला इससे इसको बुरा लगेगा या पता होते हुए कि मैं गलत कर रहा हूँ फिर भी कर रहे हैं वो, हाँ।
लगेगा वो कर रहे होता वो आप वो गलत होता है। The only thing is without expectation आप जो अच्छा कर सकते हो बिकॉज़ हमेशा आप किसी की भी प्लेस में ना जैसे आप किसी के लिए सोचते हो सोचो अगर से मैं उस जगह होता। आई थिंक उसके बाद ना कर्माज होती ना कुछ होती ये लाइफ साइकिल से बहुत आसानी से लाइफ कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती। You can live with peace
बहुत अच्छे पॉइंटर्स पे हम इस पॉडकास्ट को ख़त्म करेंगे। आपने बहुत ही सुंदर पॉइंट्स बता दिए एक अच्छे इंसान बनने के लिए मैम।
thank you so much
और भाई इस पॉडकास्ट में भाई इतनी सारी बातें हो गई, हम लोग को बहुत मज़ा आ गया, कहाँ से कहाँ पहुँच गए हम। मतलब हमने दो edges south pole north pole छू दिया एक तरीके से।
God bless you all thank you
तो भाई अ, मैं जनता से बोलूँगा मैम से कनेक्ट करने के लिए सारी डिटेल्स आपको मिल जाएंगी नीचे डिस्क्रिप्शन में, मैम का Instagram, website, phone numbers and everything, और मैम को आप रीच आउट कर सकते हैं।
और आप मैम आपके कोर्सेज भी है?
हाँ जी there are many courses I healing courses हैं। I teach tarot numerology astrology feng shui vastu.
वाओ।
तो उसके भी है, उससे भी रिलेटेड लिंक्स हम डाल देंगे और आप मैम को फॉलो कर सकते हो।
सब इंफॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में। आपसे हम मिलेंगे नए पॉडकास्ट के साथ। और अगर आपको हमारे मेरी स्पेशली हुडी पसंद आ रही है, देखो बढ़िया डिज़ाइन है, तो realhit store dot com is the place. कुछ नए डिज़ाइन आए हैं, वहाँ से आप शॉप कर सकते हैं। उसके अलावा हम ऐसे ही मज़ेदार एपिसोड्स आपके लिए लेकर आते रहेंगे। Till then bye bye, take care, अपना ध्यान रखिए।
ओके जी, बाय बाय, जय श्री राम।
जय श्री राम, जय भोलेनाथ।